दोस्तों, बॉड़ी को फिट रखने के लिए डेली एक्सरसाइज के साथ हेल्धी डाइट लेने की जरुत होती है लेकिन आज के इस बीजी लाइफ में लोग इस और ज्यादा ध्यान नहीं दे पातें काम के लिखता और रही डाइट लेने की वज़ा से शारीरी कुर्प से कमझूर होने लगते हैं और शारीरी कमझूरी होने की वज़ा से बॉड़ी में कई तरह की विमारिया होने लगती है आज मैं आपको ऐसी चीज़ के बारे मरदाने जा रहा हूं जिसके 7 से शरीर पूरी तरह से स्वस्थ होने के साथ साथ शरीर फॉलादी और आकरशक बन जाएगा और चहरा हमेशा ग्लोइंग करेगा और ये कोई महेंगे चीज़ भी नहीं है दोस्तों इसे हर कोई आसानी से भीगे चने तो आप खाते ही होंगे इसके साथ में अगर किश्मिस खा लें तो आपको फॉलाक बनने से कोई रोक नहीं सकता जिस प्रकार चन्य में प्रोटीन कार्बोहाइड़रेड फैट्स फाइबर प्रचूर मातरा में होते हैं उसी प्रकार किश्मिस में पोटेशियम खाना स्टार्ट कर दोगे दोस्तों अगर आपको सुंदर और स्वस्ते बनना है तो ऐसी कोई भी चीज ना खाए जो आपके लिए फादा ना करें हमेशा ऐसी चीज खाएं जिसमें भरपुर मातरा में प्रोटीन हो और यह भीगे चने और भीगे किसमें से अच्छा दुसरा कोई हो ही नहीं सकता दोस्तों भीगे चने में अधिक मातरा में कार्बो हाइडरेट प्रोटीन नमी चिकनाई रेशे कैल्शियम आरन और विटामिन पाय जाते हैं जो आपको स्वस्ते रखने में लाब दायक होते हैं इसके सेवन करने से शरीर में स्फूरती के साथ की अची मातरा होती हैं मिलकर मज़्बूत बनाने में यह सबीको पता है कि हड्यों के दिरेशोर को अजरता है चने अगरकते हैं अगर आप कमजूर हड्दीयों की कमी से जूझ रहे हैं तो आप चैना और केंश्मिस खाना ही शुरू कर दीजह अगर आपके बाल समय से सफेद हो रहे जढने लगए हैं तो दोस्तों आप को जरुत है संकुर्ण आहारी आपके शरीर में उससारी पुर्षक तत्मों नहीं पहुँच पा रहे हैं सगशトर अग्य क किologies औप ते आपके बाल शकीन और शरीर के संपुर्ण विकास के लिए हैं आपको करना बस ये रात को एक मुठी चना और 15-20 दाने किसमिस को पानी में घगोकर रखना है और सुबह उठते ही आपको एक गिलास गुर्णगुना पानी पीना है गुर्णगुना पानी पीने के बाद आप अफ फ्रेस हो जाए ये फ्रेश होने के बाद चना और किस्मिस को चबा चबा कर खा लीजे और बचा हुआ जो पानी है उस पानी के उपर से पी लीजे इसके बाद आप एक घंटे तक कुछ भी खाये पिये नहीं दोस्तों अगर यह आपने लगातार एक महिना कर लिया तो समझो आपकी काया प्ल होते हैं जिन्वी भाई भेनों के मुह से ब्रस करने के बाद भी पूरे दिने स्मेल आता हो तो उनके लिए फादा करेगा किस्मिस वा भीगे चने पेट को साफ करते हैं और डाजेशन बहतर करते हैं यह रक्त चाप यानि बीपी कंट्रूल करते हैं और दिल की बिमारियों से बचाव करते हैं याद रहे भीगे चने और भीगे किस्मिस के साथ ही साथ पानी को भी पीना है बहुत फादा होगा ये अंदुरूनी ताकत बढ़ाने में फादा करता है स्वं काउंट को बढ़ाता है शारीरिक दुरुबलता को जड़ से खत्म करता है चने मसल्स लंगत चली गई हो अपने लुक की वजह से अंडर कॉंटर देंस फिल करते हो तो जरूर इसे लगतार फॉलो करो जिन्मी भाई बैनों का शरीर हमेशा दर्द करता हो हाथ पर में हमेशा दर्द होता हो तो किश्मिस चने का सेवन आज सही शुरू कर दो फादा करेगा खुजिली रैसे जैसे स्कीन प्रॉलम इससे दूर होती है भीगों ही चने और किश्मिस में धेर सारे से फाइबर सोते हैं अगर सुबह आपका पेट ठीक से साफ ना होता हो तो इसे लगतार लेजे दूसरे दिन से ही आपका पेट अच्छे से साफ होने लगेगा चना और कमी दूर करते हैं अगर आप भी अपनी कमजूर इमुनिटी के कारण चल्दी जल्दी बीमार होने से तंग आ चुके हैं तो भीगे चने खाना शुरू किजे चने में विटामिन्स के लावा क्लोरोफिल और फासफोरस जैसे मेंदल्स में पाए जाते हैं जो शरीर से बीमा जाने का सेवन कीजे चना डाइबेडिस यो कंट्रोल करने में मदद करता है मोटापा ओवरवेट वालों के लिए भीगा चना और किस्मिस फाधा करता है यह शरीर में एक्स्ट्रा फैट जमने नहीं देता और लंबे समय तक पेट भरा भरा महसूस होता है जिने भी गठिय चना डाइजेस्ट ना होता हो तो चना कम क्वांटिटी से स्टार्ट करें और चना किस्मिस खाने के एक घंटे के बाद एक चम्मच आउला पौडर और एक चम्मच शहद दोनों मिलाकर खा लें इससे आपका डाइजेशन बहुत ही अच्छा हो जाएगा तो दोस्तों आज इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद